दिल्ली मेट्रो दिल्ली की जीवन रेखा है। हर महिने हम तक्रीबन 40 करोड रुपए सिर्फ बिजली के उपर खर्च कर देती है। जो हमारे पूरे ऑपरेशन एंड मेंटेनिंस बजट का लगभग 40 से 50 पी सदी हिस्सा है। इसलिए उर्जा बजट दिल्ली मेट्रो के संचालंगा एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। 2008 में DMRC दुनिया का पहला ऐसा रेल्वी प्रोजेक्ट बना जिसे United Nations के Clean Development Mechanism CDM के तहट कार्बन क्रेडिट्स मिले। यही नहीं, मेट्रो की सूचिबत संचालन ने कई लोगों को सड़क परिवहन छोड़कर मेट्रो इस्तमाल करने को प्रेरिट किया। ऐसे उर्जा बचत के साधनों से दिल्ली मेट्रो अब एक हरित पत पर अग्रसर है, जो इसके मेट्रो स्टेशनों की बनावत में साफ नजर आती है। द्वारका सेक्टर 21 का मेट्रो रूफटॉप सोलर प्लांट इसी दिशा में एक बड़ा कदम है। हम भारत के पहले ऐसे मेट्रो हैं जिन्होंने इतने बड़े स्तर का सौर उर्जा प्लांट लगाया है। ये प्लांट हर रोज 200 यूनिट बिजली पैदा करे। ये प्लांट गर्मियों में मेट्रो स्टेशन की 50 प्रतिशन और सर्दियों में 80 प्रतिशत पूर्जा की पूर्थी करेगा। साइट के निरीक्षण के बाद 8500 स्क्वेर मीटर के एरिया में 1670 सोलर पैनल बिछा दिये गए। दो स्क्वेर मीटर के एरिया वाले इन पैनलों में 300 वाट उर्जा देने की क्षमता है ऐसे 17 पैनल सीरीज कॉंबिनेशन में मिलकर एक लड़ी बनाते हैं और ऐसी 5 लड़ियां पैरलल कॉंबिनेशन में जुड़ी हुई है ये 85 सेट्स का कॉंबिनेशन एक इनवर्टर से जुड़ा हुआ है इनवर्टर इस सिस्टम के दिमाग हैं ये DC पावर को AC पावर में बदलते हैं हमारे पास 20 ऐसे इनवर्टर हैं जो एक साथ जुड़कर 400 किलोवाट AC पावर पैदा करते हैं सोलर मॉड्यूल से पैदा हुई बिजली इनवर्टर से सफर करती AC DB पैनल्स तक पहुचती है वहां से ये बिजली तारों के जरी निचले लेवल पर सोलर एल्टी पैनल्स तक पहुचती है सारी सौर उर्जा इस में डिस्ट्रिबूशन बोर्ड में फीड की जाती है इस सरकेट ब्रेकर की मदद से उर्जा की मॉनिटरिंग, किलोवाट, किलोवाट आर और मौसम की जानकारी जैसे टेम्परिचर, रेडियन्स की मॉनिटरिंग एक वेब साइट के जरिये की जाती है इस सौर उर्जा प्लांट की स्थापना से DMRC ने एक उज्वल सौर भविश्ची की नीव रखी है सस्टेनबिलिटी की द्रश्टी से हमने अपने कई और मेट्रो स्टेशनों को सोलर पावर के लिए इस्तिमाल करने का फैसला किया है आने वाले समय में हम और भी बड़े रूप में सोलर पावर को अपनाने के लिए और सोलर प्लांट्स की स्थापना करेंगे जल्द ही हमारे पास एक सोलर पॉलिसी भी होगी ये बस एक शुरवात है DMRC के लिए परियावरण की सुरक्षा एक प्राथ मिक्ता रही है और देश को एक हरित परिवहन तंत्र देने को DMRC हमेशा अग्रसर रहेगा DMRC